नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम rashifal और हमारे साथ मौजूद हैं pt chandrasekhar sharma, जो आज आपको बताएंगे आपके आने वाला सप्ताह कैसा रहने वाला है और क्या-क्या उपाय आपको करने चाहिए जिनसे आपको सफलता मिलेगी। पंडित जी, बहुत-बहुत स्वागत है आपका।
ओम नमः शिवाय। नमस्कार। आत्मा त्वं गिरजामती सहचरा प्राणशरीरं ग्रहं पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाधि स्थितिर संचारा पदयो प्रदक्षिण विधि स्तोत्राणि सर्वा गिरो यत् यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम्।
पंडित जी, शुरुआत करेंगे mesh राशि से।
mesh राशि, इस सप्ताह mesh राशि के जातकों को अपने स्वास्थ्य को लेकर चिंता बनी रहेगी। इस कारण दूसरे कार्य भी प्रभावित होंगे। स्वास्थ्य में तेजी से गिरावट के कारण दवाइयों और डॉक्टरों पर खर्च होगा। नौकरी पेशा लोगों को कार्य में तनाव पैदा होगा। व्यापारियों को कार्य में हानि का सामना करना पड़ सकता है। नया कार्य इस सप्ताह प्रारंभ ना करें तो बेहतर ही रहेगा। आर्थिक रूप से इस सप्ताह कमजोर स्थिति में रहेंगे।
पंडित जी, mesh राशि के जातकों को स्वास्थ्य सही रखने के लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, स्वास्थ्य सही रखने के लिए mesh राशि वालों को भगवान शिव पर तांबे के लोटे में जल में कच्चा दूध मिलाकर चढ़ाने से स्वास्थ्य स्थिति उत्तम रहनी चाहिए।
अब रुख करेंगे पंडित जी अगली राशि का, vrishabh राशि।
जी, vrishabh राशि, vrishabh राशि के जातकों की सुख सुविधा में इस सप्ताह कमी आ सकती है। आपको पारिवारिक कार्यों में यहां वहां भागदौड़ करनी पड़ेगी। आपको नौकरी और व्यापार में आगे बढ़ने के लिए अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। कार्य धीमी गति से होंगे और आर्थिक संकट भी इस सप्ताह बना रहेगा। प्रेम संबंधों और दाम्पत्य सुख के लिए यह समय अच्छा रहेगा।
पंडित जी, vrishabh राशि वाले जातकों को आर्थिक संकट बना ना रहे उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, लाल कनेर का पुष्प भगवती लक्ष्मी के लिए अर्पण करें।
चलिए पंडित जी, अब अगली राशि का रुख करेंगे जो है mithun राशि।
जी, mithun राशि के जातकों का यह सप्ताह अधिकांश वक्त घर परिवार, घर परिवार के साथ व्यतीत होगा।
हालांकि पति पत्नी के बीच किसी बात को लेकर तनाव भी हो सकता है। युवाओं को अपने खाली वक्त का उपयोग भविष्य की योजनाएं बनाने में लगाना चाहिए। नौकरी पेशा लोग अपने वर्तमान पद से संतुष्ट रहें। तरक्की की कोई संभावना फिलहाल नहीं है। व्यापारियों को कार्य में अस्थिरता का सामना करना पड़ेगा।
पंडित जी, mithun राशि के जातकों को तनाव कम करने के लिए क्या उपाय करने चाहिए?
जी, ग्यारह बिलपत्रों पर ओम ओम लिखकर भगवान शिव को अर्पण करें, इससे इनका तनाव कम होगा।
अब पंडित जी अगली राशि का रुख करेंगे जो है kark राशि।
जी, kark राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह भारी मानसिक उतार और चढ़ाव वाला रह सकता है। किसी कार्य विशेष के अटक जाने से मानसिक पीड़ा रहेगी। अपने काम, परिवार और जीवन की अन्य बातों के बीच तालमेल बिठाकर भी चलना होगा, वरना परिवार में तनावपूर्ण स्थितियां निर्मित होंगी। युवाओं को अपने प्रेम में पारदर्शिता रखनी होगी। आर्थिक मामलों में भरोसेमंद लोगों या परिवार के अनुभवी लोगों की सलाह जरूर लें।
बिल्कुल पंडित जी, kark राशि वाले जो जातक है उन्हें किसी भी तरह की कोई परेशानी ना आए, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
जी, आक के सात पुष्प भगवान शिव के लिए अर्पण करें।
अब अगली राशि का रुख करेंगे पंडित जी जो है singh राशि।
जी, singh राशि के जातकों को इस सप्ताह अप, अपने कार्य व्यवसाय में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपको किसी लापरवाही की सजा भी मिल सकती है। नौकरी में बदलाव, स्थानांतरण की स्थिति बन रही है। कार्य के सिलसिले में यात्राएं भी बहुत करनी पड़ेगी। कारोबारियों को बिजनेस में डाउनफॉल देखना पड़ सकता है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, किंतु खान पान का उचित ध्यान रखना होगा।
बिल्कुल पंडित जी, singh राशि के जो जातक हैं, बिजनेसमैन हैं, उन्हें किसी भी तरह की दिक्कत ना आए उनके बिजनेस में, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
जी, उन्हें भगवती के लिए लाल रंग की चुनरिया अर्पित करनी चाहिए।
अब अगली राशि का रुख करेंगे पंडित जी जो है kanya राशि।
जी, kanya राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह थोड़ा अप डाउन वाला रह सकता है। आप अपनी ऊर्जा में कमी महसूस करेंगे। किसी से व्यर्थ का विवाद होने के कारण मानसिक कष्ट होगा। परिवार में आपके निर्णय को महत्व नहीं मिलने के कारण भी कमजोरी महसूस करेंगे। नौकरी पेशा लोगों को तरक्की करने के कई अवसर मिलेंगे। बस आपको अपना सही अवसर पहचानना है।
बिल्कुल पंडित जी, kanya राशि के जो जातक हैं उन्हें किसी भी तरह की कोई समस्या ना हो, चाहे स्वास्थ्य से जुड़ी हो या काम से जुड़ी हो, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
जी, इसके लिए इन्हें सवा किलो मूंग की दाल विष्णु भगवान के मंदिर में रखनी चाहिए।
अब रुख करेंगे अगली राशि का पंडित जी, जो है tula राशि।
जी, tula राशि के जातकों को इस सप्ताह रिश्ते सहेजने पर ध्यान केंद्रित करना होगा। जो स्वजन आपसे रूठे हुए हैं उन्हें मना लें। यदि आप कोई नया कार्य व्यवसाय प्रारंभ करना चाहते हैं तो इस सप्ताह कोशिश करें कि उसे टाल दिया जाए। अपने क्रोध और वाणी पर संयम रखना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य बुरी तरह गड़बड़ा सकता है।
बिल्कुल पंडित जी, जो tula राशि के जातक हैं, गुस्से पे किस तरह से वो काबू रखें, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
भगवान शिव पर कुशा मिलाकर जल चढ़ाएं। कुशा के साथ में गंगा जल अर्पण करने से स्वास्थ्य अच्छा होता है।
अब अगली राशि का रुख करेंगे पंडित जी, vrishachik राशि का।
जी, vrishachik राशि वाले जातकों को यह सप्ताह भारी उठापटक वाला हो सकता है। मानसिक तनाव, शारीरिक कष्ट, परिवार में विवादित स्थितियां बनेंगी। कोई अनपेक्षित घटना भी जीवन में हो सकती है। श्वसन तंत्र, फेफड़ों, लीवर संबंधी कोई रोग भी हो सकता है, आप ध्यान रखें। व्यापारियों को हानि हो सकती है। नया निवेश करने से बचें और कार्य के विस्तार की योजना भी फिलहाल आप स्थगित ही रखें।
पंडित जी, vrishachik राशि वाले जातकों को इस सप्ताह किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
हनुमान के मंदिर में जाकर दीपक जलाएं और उनका हनुमान जी का चोला चढ़ाएं।
अब अगली राशि का रुख करेंगे पंडित जी, dhanu राशि का।
जी, dhanu राशि के जातकों को इस सप्ताह भाग्य का साथ मिलेगा और कुछ महत्वपूर्ण कार्य पूरे करने में सफल भी हो जाएंगे। परिवार के सहयोग से बड़ी योजनाओं को साकार करने में सफल होंगे। हालांकि बीच-बीच में एक दो दिन भारी तनाव में गुजरेंगे। पैतृक संपत्ति को लेकर परिजनों से चल रहे विवाद का निराकरण इसी सप्ताह होते हुए दिख रहा है। आर्थिक लाभ होगा, किंतु खर्च भी उसी अनुपात में होने का अंदेशा है।
पंडित जी, dhanu राशि के जो जातक हैं, आर्थिक समस्या उन्हें किसी तरह की ना हो, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
उन्हें पीपल के पेड़ पर नित्य प्रति जल चढ़ाना चाहिए।
अब अगली राशि का रुख करेंगे पंडित जी, जो है मकर राशि।
जी, मकर राशि के जातकों को अपने काम और निजी जीवन के बीच एक सीमा रखनी चाहिए। अत्यधिक कार्य के दबाव के कारण आप तनाव महसूस करेंगे। पेट संबंधी रोगों से परेशान रहेंगे। आर्थिक स्थिति थोड़ी गड़बड़ रहेगी, लेकिन कोई काम नहीं रुकेगा। नया प्रेम संबंध प्राप्त होंगे या जो संबंध पहले से चल रहे हैं उनमें गर्माहट आएगी।
मकर राशि से जो जुड़े लोग हैं पंडित जी, उन्हें निजी जिंदगी में किसी तरह की परेशानी ना हो, उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, उन्हें ओम ह्रीम हराय नमः इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करके कोई भी कार्य शुरू करना चाहिए।
अब अगली राशि का रुख करेंगे पंडित जी, जो है कुंभ राशि।
जी, कुंभ राशि के जातकों को इस सप्ताह नौकरी पेशा लोगों को भारी तनाव का सामना करना पड़ेगा। आपके कार्य में विवादित स्थिति बनेगी, अधीनस्थों का सहयोग नहीं मिलेगा। कारोबारियों के लिए यह सप्ताह राहत भरा रहेगा, कार्य में लाभ प्राप्त होगा, लेकिन फिर भी बड़ी योजनाएं अधिक साकार नहीं हो पाएंगी। आपके जीवन साथी के साथ चल रहा मनमुटाव दूर होगा और उनके साथ एक सुखद जीवन बिताएंगे। प्रेमी प्रेमिका का संबंध विवाह की ओर अग्रसर होगा और जो अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव प्राप्त होगा।
बिल्कुल पंडित जी, जो कुंभ राशि के जातक हैं उन्हें नौकरी में किसी तरह की दिक्कत ना आए, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
जी, उसके लिए उन्हें उपाय करना चाहिए, अपने घर से निकलते वक्त किसी भूखे को भोजन कराएं।
बिल्कुल पंडित जी, अब अगली राशि का रुख करेंगे meen राशि का।
जी, meen राशि के जातक इस सप्ताह मजबूत स्थिति में रहेंगे, पुराने रोगों से मुक्ति मिलेगी। हालांकि नौकरी पेशा और कारोबारी लोग कार्य की अधिकता के कारण तनाव महसूस करेंगे। इस सप्ताह अपने अहंकारी स्वभाव को जरा दूर ही रखें, सभी के साथ समान व्यवहार करें। पारिवारिक और सामाजिक जीवन में पद प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। नौकरी पेशा लोगों को तरक्की मिलेगी। नए कार्य व्यवसाय की शुरुआत के लिए समय ठीक नहीं है।
बिल्कुल पंडित जी, meen राशि के जो जातक हैं उन्हें सप्ताह में और घर में किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, उसके लिए क्या कुछ उपाय करना चाहिए?
उसके लिए उन्हें 10 आग के पत्र लेकर उन पर राम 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 लिखकर हनुमान जी के गले में माला पहनानी चाहिए।
बिल्कुल, तो देखिए आज के राशिफल में बस इतना ही। उम्मीद है पंडित जी के बताए हुए जो भी उपाय हैं, जो भी समाधान है, आपके लिए जरूर काम आएंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर हाजिर होंगे एक नए एपिसोड के साथ। पंडित जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार। ओम नमः शिवाय। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्।